हेलो स्टूडेंट, तो आपका मोस्ट वेलकम है आपके अपने इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफार्म lets study India में। जैसा कि आप लोगों को अभी तक vector differentiation पे आधारित कुछ प्रॉब्लम्स का डिस्कशन किया जा चुका है, तो आज हम फर्दर उसके आगे प्रोसीड करेंगे कि vector differentiation से बेस्ड कुछ रिजल्ट निकले, उस पे बेस्ड कुछ रिजल्ट आए, तो वो थ्योरम्स है, बेसिकली छह थ्योरम्स है, जिसमें आज के इस लेक्चर में हम लोग तीन थ्योरम की चर्चाएं करेंगे। तीन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम्स है जो एग्जाम में आए हुए हैं या जिसके एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांसेस हमेशा से ही रहते हैं और इस बार भी रहेंगे। तो थ्योरम को शुरू करने से पहले हम कुछ हिंदी की पंक्तियां हैं जो कि बड़ा फेमस है, उससे आप लोग को मोटिवेशन देना चाहते हैं कि सूर सूर तुलसी शशि, सूर सूर तुलसी शशि, उडगन केशव दास, अब के कवि खद्योत सम जहता करत प्रकाश। सूर सूर, सूर का नाम सुने अर्थात सूर्य, सूरदास। सूर सूर माने सूरदास का स्थान जो हिंदी साहित्य में है वो सूर्य के समान है। और तुलसी शशि, तुलसी माने तुलसीदास का स्थान, शशि माने चंद्रमा के समान है। उडगन केशव दास, उडगन माने होते हैं सितारे, तारे जो आसमान में रहते हैं, तो केशव दास का स्थान तारों के समान है। अब के कवि खद्योत सम जहता करत प्रकाश, माने आजकल के जो कवि है वो खद्योत माने जुगनू, जुगनू के तरह जो है इधर उधर ही अपना प्रकाश फैला रहे हैं, मुख्य बिंदुओं पर चर्चाएं ही नहीं कर रहे हैं। तो हम भी चाहते हैं कि आप भी अपने जीवन में सूरदास के तरह इस संसार में अपने इस सूर्य की आभा को बिखेरिए। तो चलिए श्री गणेश करते हैं आज के थ्योरम फर्स्ट की। थ्योरम को रटना नहीं है, अगर थ्योरम रटते तो आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है। थ्योरम को कभी रटा नहीं जाता, थ्योरम को जब भी किया जाता है वो समझा जाता है और थ्योरम को अपने मन से पैदा किया जाता है, थ्योरम को कभी रटा नहीं जाता। ठीक है, तो थ्योरम फर्स्ट क्या है, हम तीन थ्योरम की चर्चा करेंगे इस लेक्चर में। तो थ्योरम फर्स्ट हमारा क्या कहता है, अच्छा ये भी बात है कि जो बच्चे इससे पहले vector differentiation ना देखे हो वो देख ले, तब ये चीजें आपको और स्पष्ट रूप से क्लियर होने वाली हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट थ्योरम हमारा क्या कहता है, necessary and sufficient condition for the vector function. ये फंक्शन है भैया, ये कुछ अलग से हम नहीं लिखे हैं, शॉर्टकट लिखे हैं। ठीक है, vector function at to be a constant is that dA by dt equal to zero.
थ्योरम प्रूफ करने के दो पार्ट हैं यहाँ पे, एक होता है नेसेसरी पार्ट, एक होता है सफिशिएंट पार्ट। नेसेसरी पार्ट में क्या जरूरत है और क्या दिखाना है वो चीज देखते हैं, और सफिशिएंट उसी का कन्वर्स कर देते हैं। जो चीज हमको दिखाना है उसको मान के चलते हैं और जो चीज हमको दिया रहता है उसी को प्रूव कर देते हैं। तो हमारा दोनों मेथड से हमारा हो जाता है काम सही कि ये नेसेसरी और सफिशिएंट कंडीशन है कि ये ये होगा। तो यहां पे भी दो चीजें हैं, क्या है, एक नेसेसरी पोर्शन है और एक है सफिशिएंट पोर्शन। तो नेसेसरी पोर्शन, नेसेसरी का क्या है, नेसेसरी माने हिंदी में होता है आवश्यक। आवश्यक चीज क्या है, भोजन बनाने के लिए आवश्यक पदार्थ क्या क्या है, तो वैसे इस थ्योरम को बनाने के लिए आवश्यक चीजें क्या क्या है वो चीज देखिए। The necessary and sufficient condition for the vector function A T. अपने को पहले क्या चाहिए, एक वेक्टर फंक्शन चाहिए ए टी। टी यहां पे क्या है, वो एक वेरिएबल है, स्केलर वेरिएबल है। ए एक वेक्टर फंक्शन है और वो कैसा चाहिए, वो कांस्टेंट चाहिए, तब हम दिखा पाएंगे कि हमारा D A by D T जो है जीरो होगा। तो चलिए शुरू करते हैं प्रूफ इसका। पहला necessary condition, necessary condition, necessary condition भैया देखिए मैं नेसेसरी कंडीशन शॉर्टकट तौर पे लिख दिए, ठीक है। पहले क्या चाहिए, let us consider a vector function A, let us consider a vector function, इसको शॉर्टकट तौर पे ही लिख देते हैं, जगह की कमी है यहाँ पे, ठीक है। Let us consider a vector function A of a scalar variable t, वो कोई स्केलर वेरिएबल t का फंक्शन है, स्केलर वेरिएबल t, ठीक है। अब क्या है, यहां पे एक चीज हमने भूल नहीं लिखा, क्या लिख लिखना चाहिए था, कांस्टेंट है ये वेक्टर फंक्शन हमारा कांस्टेंट। तो यहां पे लिखिए कि let us consider a vector, a constant vector function, a constant vector function A of scalar variable t. अब कांस्टेंट है इसका मतलब क्या हुआ, अगर कह दिया जाए हम दो घंटे पहले आपके घर पे आए हो और आप अपने घर पे मिले हमसे, अब दो घंटे बाद फिर आए, आप घर पे ही बने रहे, वहीं जहां पे हम मिल के गए थे वहीं पे आप रहे, तो कहेंगे भैया इनका आज कहीं ये निकले नहीं है, आज घर ही पे हैं, मतलब समय के साथ आपने स्थान अपना परिवर्तित नहीं किया। तो वहां पे देखिए बात क्या है कि इसका मतलब यह वेक्टर फंक्शन कांस्टेंट है, तो चाहे टाइम दस घंटे बाद भी आप आवे ये वहीं पे मिलेंगे जहां पे ये पहले थे। तो कहने का मतलब क्या है, then A T plus delta T, माने पहले यहां पे टी जो स्केलर वेरिएबल है वैसे ये डिनोट कर रहा है टाइम के लिए। तो पहले जिस पोजीशन पे थे ये ए भाई साहब, उसी पोजीशन पे आफ्टर सम टाइम भी ये मिले। तो पहले इनके टाइम टी पे पोजीशन ए थी, तो आफ्टर सम टाइम उसमें मान लीजिए कुछ टाइम हम डेल्टा टी और बढ़ा दिए तो भी यह कांस्टेंट कहा है, इसका मतलब कि ये पहले वाली ही अवस्था में रहेंगे, माने ए टी अवस्था में ही रहेंगे, ये कहीं भागेंगे नहीं, क्योंकि पहले टाइम टी पे भी इनकी पोजीशन यही थी और बाद में कुछ टाइम के बाद यह आए तो भी यही पे पोजीशन मिली, तो ये चीज तो फिक्स है, ये चीज तो आप इस यहां से निकल के आई चीजें। अब देखिए, अब हम बात करते हैं D A by D T की, हमको बात करनी है। तो D A by D T का मतलब क्या है, ए में टी के सापेक्ष होने वाला चेंज, टाइम के रिस्पेक्ट में ए में कितना चेंज हुआ, एक स्मॉल टाइम इंटरवल में वो कितना चेंज किया ए अप, अप, अपने पोजीशन को। तो टाइम इंटरवल स्मॉल होता है, तो लिमिट यहां पे कौन सा टाइम ले रहे हैं आप कुछ टाइम के लिए, डेल्टा टी, तो limit delta T tending to zero, final position इसकी क्या है, ये पोजीशन है A T plus delta T minus इसकी इनिशियल पोजीशन क्या थी, पहले ये कहां पे था, ए टी पर था, तो माइनस ए टी अपान में कितने टाइम, टाइम इंटरवल का कितना डिफरेंस है, कितना चेंज हुआ टाइम, तो डेल्टा टी या टाइम चेंज हुआ है, स्मॉल टाइम इंटरवल में हम लोग देखते हैं। अब देखिए इसकी वैल्यू तो आपको पता है कि ये है भैया, क्योंकि कांस्टेंट है, तो यहां पे वैल्यू ये क्या रख देंगे, ए टी। बहुत ही आसान तरीके से थ्योरम आपको हम समझा रहे हैं, ऐसे आसान आप समझ पाएंगे भी नहीं क्योंकि बहुत आसान है थ्योरम ये, ये बहुत थ्योरम आसान है, बस आपको वर्डिंग में थोड़ा सा इसने बांध दिया तो आप लोग परेशान हो जाते हैं, और वर्डिंग के चक्कर में कभी परेशान नहीं होना है, ठीक है। देखिए तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे कि limit delta T tends to zero, इसकी वैल्यू क्या है भैया, ये बताया हमने ए टी है, क्योंकि टाइम के रिस्पेक्ट में उसके पोजीशन में कोई चेंज नहीं हुआ है, और minus A T by delta T, तो ये वैल्यू क्या हो गई ओवरऑल, ये हो गई जीरो, क्योंकि यहां पे जीरो हो जाएगा। अब क्या जीरो हुआ, D A by D T zero हो गया। ये हमारी नेसेसरी कंडीशन थी कि हम मान के चलें कि यह कांस्टेंट वेक्टर फंक्शन है, दिखा दे कि D A by D T zero होगा। अब इसी का रिवर्स हम लेके चलेंगे, अब हम ये चीज लेके चलेंगे जिसको दिखाना था, D A by D T को हम जीरो लेके चलेंगे और दिखाएंगे कि हमारा यह जीरो हुआ तो यह एक vector function A constant vector function कहा जाएगा। अब इसका कन्वर्स, सफिशिएंट कंडीशन। अब सफिशिएंट कंडीशन क्या है? अब हम मान के क्या करते हैं कि dA by dt zero है, तो हम लोग एज्यूम क्या करेंगे, हमारा एजम्पशन क्या है इस बार कि dA by dt zero है, तो let dA by dt is equal to zero, then we have to prove, then we have to prove, हमको क्या प्रूव करना है, then we have to prove that the A is a constant vector function, constant vector function। ठीक है भैया, बहुत बढ़िया। अब हमने एक चीज ये देखा कि A जो है वह क्या है, एक वेक्टर फंक्शन है। ठीक है, हमने एक को वेक्टर फंक्शन माना है, कांस्टेंट नहीं कहा। अभी कांस्टेंट कह देंगे तब तो ये प्रूफ है हो जाएगा। ए एक वेक्टर फंक्शन है, तो ए का स्वरूप किस तरीके का होगा भैया? ए का जो स्वरूप होगा वो आपका किस तरीके का होगा, A one I plus A two J plus A three K type का होगा, क्योंकि ये एक वेक्टर फंक्शन है। तो वेक्टर हमेशा कंपोनेंट फॉर्म में लिखा जाता है, पढ़ते आए हुए हैं बचपन से हम लोग। तो ए कुछ इस तरीके का हमको मिलेगा, let A is equal to this type. और ये समस्त चीजें क्या है, यह टी का, क्योंकि D A by D T की बात हो रही माने टी का फंक्शन होगा, यहाँ पे ए भी फंक्शन टी का होगा, ये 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 समस्त चीजें टी के फंक्शन के रूप में होंगी। तो चीजें वो आपको अंडरस्टूड है, वो आप समझ रहे हैं। अब एक चीज देखिए, अब हमको क्या करना पड़ेगा, D A by D T हमको इनका करना पड़ेगा, क्योंकि सारा खेल यहीं से शुरू है। तो क्या करेंगे, differentiating both side with respect to t, तो क्या हो जाएगा, dA by D T is equal to, ये क्या हो जाएगा भैया, d A one by D T plus d A two by D T plus d A three by D T K. ठीक है, के मान लीजिए यहां पे हमने ऐसे लिख दिया, ठीक है, के, बहुत बढ़िया बात। अब एक चीज आपको दिख रही कि ये चीज क्या हमने लेके चला है कि ये जीरो है। देखिए अब चलते हैं थोड़ा सा ऊपर जगह और देखिए, ठीक है, देखिए हम ये लेके चले हैं कि यह क्या है, जीरो है, तो D A by D T की जगह पे हम रखेंगे क्या, जीरो। तो जीरो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, D A one by D T I plus D A two by D T J और plus D A three by D T K. अभी तक कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी क्योंकि बहुत ही सिंपल सिंपल मैथ चल रहा है। अब इस जीरो को चाहे तो आप इस तरीके से अगर लिख दें कंपोनेंट फॉर्म में इसको भी, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए कंपोनेंट फॉर्म में इसको कैसे लिखेंगे, इसको अगर हम लोग लिख दें कि zero I plus zero J plus zero K, तो कोई दिक्कत नहीं होगा, है तो जीरो है, कंपोनेंट मैंने लिखा है हमने, क्यों लिखा, क्योंकि कंपेयर करने में आसान हो, आसानी पड़े आपको। तो यहाँ पे इसे D A by D T equal to क्या दिख रहा है भैया, जीरो, और D A two by D T क्या दिख रहा है, ये भी जीरो, और D A three by D T क्या दिख रहा है, वो भी जीरो। तो comparing both side we get या वी ऑब्टेन, ये सब आप अपना भाषा लिखेंगे, ऐसा नहीं कि हम बक दे रहे हैं आप लोग भग जाएं। तो कंपेयर करने पे हमको क्या मिल रहा है कि D A by D T is equal to zero, D A two by D T is equal to zero और D A three by D T is equal to zero. यह मिला हमें, तो यह मिला। अच्छा, और मैंने बताया कि A one A two A three क्या है, यह कंपोनेंट है ए के, आई जे के के अलांग। अब देखिए किसी किसी फंक्शन का किसी फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो है, इसका मतलब क्या हुआ, d by d x of one zero कहते हैं, माने वो फंक्शन क्या रहा होगा, कांस्टेंट रहा है। माने यहां पे इसका डेरिवेटिव जीरो, इसका डेरिवेटिव जीरो, इसका डेरिवेटिव जीरो, इसका मतलब यह A one A two A three यह कांस्टेंट रहे हैं तभी उसका जीरो हुआ है डेरिवेटिव। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहां से हमने क्या निष्कर्ष निकाला कि we conclude that A one A two A three, A one A two and A three are constant vectors. अच्छा, यह कांस्टेंट हुए, एक चीज यहां पे और निकल के आई, कांस्टेंट हुए तो क्या निकल के आया, यहां पे वेरिएबल t था, a1 a2 a3 किसके फंक्शन थे, t। अगर d by D T of t square लिखा रहता तब तो टू टी आता सीधा, लेकिन अगर d by D x of k लिख दिया जाए तब क्या आएगा, अगर k कांस्टेंट है तो जीरो आता है। तो वैसा यहां पे a1 a2 a3 constant है, अर्थात इसका डेरिवेटिव जीरो हुआ, माने इसमें t का कोई रूप ही नहीं था। t का स्वरूप होता अगर a1 a2 a3 में, तब तो t के रिस्पेक्ट में करते तो कुछ वैल्यू आती ना, तो यहां पे लिख दीजिए एक चीज कि hence A one, A two, A three are independent from T, are independent from T, ठीक है। अच्छा, A one, A two, A three constant है और हमने जो ए माना है वो इस तरीके का है। हमारा ए, ए हमारा ये था A one I plus A two J plus A three K, इस तरीके का था। यहां पे हमने देखा कि A one, A two, A three यहां से क्या आया, कांस्टेंट। अब तीन चीजें कांस्टेंट आई तो उनका जो लीनियर सम है वह करने पे भी क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा। यहां ए वन का मान अगर पांच है, ये मान लो चार है, यहां है तीन, तो अगर उनको जोड़ोगे पांच चार तीन को तो एक कांस्टेंट नंबर आएगा, वो भी क्या होगा, कांस्टेंट ना होगा। तो इस प्रकार से ए जो हमारा दिख रहा है यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट है, क्योंकि वो इसके लीनियर सम के रूप में है और ये चीजें इंडिविजुअली क्या है, कांस्टेंट है। तो लिख दीजिए therefore A is a constant, constant vector function. और यही हमको प्रूव करना था कि D A by D T को हम लोग जीरो लेके चले और इसको कांस्टेंट वेक्टर फंक्शन दिखा दें। तो नेसेसरी भी प्रूफ, सफिशिएंट प्रूफ, ओवरऑल हमारा प्रूफ हो गया थ्योरम का। तो this is your theorem first. Theorem first बहुत आसान था, इसके लिए बहुत माथा लगाने की जरूरत नहीं है और एग्जाम में आएगा तो आप लोग इजीली कर लेंगे। सिंपल मैथ यूज हुआ है, ऐसा कोई इसमें बहुत बड़ा तीर नहीं मारा गया है। थ्योरम टू पे बात करेंगे हम लोग। थ्योरम टू क्या कहता है, देखिए भैया, थ्योरम टू यह भी एग्जाम में आता है और आया भी हुआ होगा और आने के पूरे पूरे चांस रहेंगे। थ्योरम टू पहले समझिए ये कहना क्या चाह रहा है, उसके बाद हम लोग इसके प्रूफ पे पढ़ेंगे। इस बार नेसेसरी सफिशिएंट का नाटक नहीं है, इस बार सीधे एक बार में थ्योरम प्रूफ कर देना है। क्या कह रहा है कि A is a differentiable vector function. भैया ये डिफरेंशिएबल के लिए मैंने इसे शॉर्टकट लिखा है, ठीक है, कि ए कोई डिफरेंशिएबल वेक्टर फंक्शन है स्केलर वेरिएबल टी का। तो if magnitude of ए माने मॉड ऑफ ए की वैल्यू के, बुक में कहीं हमने देखा कि उसमें जो इस वेक्टर ए को थोड़ा सा डार्क कलर से लिखा था और इसमें जो उसका मैग्नीट्यूड था वो भी ए लिखा था, लेकिन उसको हल्के रंग से लिखा था। तो मैंने ए की जगह के लिख दिया क्योंकि कंफ्यूजन ना हो आप लोगों को। क्या है कि अगर ए कोई डिफरेंशिएबल वेक्टर फंक्शन है स्केलर वेरिएबल टी का और उस ए का मैग्नीट्यूड के दिया है, ये के कांस्टेंट नहीं है, पहली बात ये, बहुत लोग पगला कहते हैं के है तो इसका कांस्टेंट है होगा, कांस्टेंट नहीं है। जब तक क्वेश्चन में ना कहा जाए कांस्टेंट है तब तक आप नहीं समझेंगे। तो ये के है उसका मैग्नीट्यूड, और हमको दिखाना क्या है कि d by d t of a square is equal to two k d k by d t, और सेकंड ए डॉट, यहां पे डॉट है भैया, dot a dot d a by d t is equal to k d k by d t. तो थ्योरम का प्रूफ देखिए, इसमें नेसेसरी फेसेसरी वाला नाटक नहीं है, तो सीधे हम लोग प्रूफ करते हैं। क्या भैया प्रूफ, सीधे फर्स्ट पोर्शन अपने को क्या है प्रूफ करना कि d by d t of a square, अपने को दिया क्या है, ए है differentiable vector function of scalar variable t, उसका मैग्नीट्यूड के दिया है आपको। तो गिवन दैट आप लोग लिख लीजिए क्या दिया है, इसको हमको प्रूफ, प्रूफ करना है क्या, टू के डी के बाई डी टी। तो गिवन दैट क्या दिया है भैया कि ए कोई डिफरेंशिएबल वेक्टर फंक्शन है और उसका मैग्नीट्यूड के के इक्वल दिया है, ठीक है। आप लोग vector वेक्टर लगा लीजिएगा, किताब में तो vector लगाया नहीं था, मैं बता दे रहा हूं उसे, ठीक है, बढ़िया। अब हमको ए स्क्वायर की जरूरत पड़ेगी, तो ए स्क्वायर को आप लोग इस तरीके से लिखे हैं, अगर ए डॉट ए तो कोई दिक्कत होगी? ए डॉट ए का मतलब माड ऑफ ए का स्क्वायर माने ए स्क्वायर हुआ, तो यहां पे क्या होगा, तो ए स्क्वायर को हम लिखते हैं ए डॉट ए, और आप लोग एक चीज जानते हैं कि ए डॉट ए क्या होता है, mod of a mod of a cos theta, और यहाँ पे ए का ए के रिस्पेक्ट माने दोनों एक ही डायरेक्शन में है, और जब सेम डायरेक्शन हो जाए तो एंगल क्या हो जाता है, जीरो, तो कास जीरो, और कास जीरो होगा क्या, वन, सीधे मैं लिख दे रहा हूं। तो यहाँ पे mod of a mod of a, और माड ऑफ ए आपने दिया क्या है, के, तो के का स्क्वायर, यह आई हमारी ए स्क्वायर की वैल्यू। अब हमको इस पे अप्लाई करना है डी बाई डी टी, तो डी बाई डी टी आप क्या हो जाएगा, देखो d by d t of a square माने क्या हुआ, d by d t of a square की वैल्यू क्या है, के स्क्वायर, और मैंने बताया है कि के कांस्टेंट नहीं है, उसने कहा नहीं कि के कांस्टेंट है, तो जब कांस्टेंट ना कहे तो अपने मन से नहीं वहां पे करना है। अब देखिए यहां पे हम लोग सीधे क्या कर देंगे, चैन रूल लगाएंगे, तो d by d k of k square into d k by d t कर लेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, के स्क्वायर का के के रिस्पेक्ट में टू के हो जाएगा, और डी के बाई डी टी है यहाँ पे, तो टू के डी के बाई डी टी ये हमारा जो प्रूफ करना था वो हो गया proof, d by d t of a square equal to this, ये पोर्शन हमने प्रूफ कर दिया, लिख दो प्रूफ्ड। अब हमको क्या प्रूफ करना है भैया, a dot d a by d t equal to k d k by d t, और उस थ्योरम को प्रूफ करने के लिए इसका हम लोग लेंगे हेल्प। तो देखिए कैसे करते हैं सेकंड पोर्शन।
देखिए सेकंड थ्योरम क्या करा था, सेकंड पार्ट इसका कि A dot D A by D T is equal to K D K by D T, यह प्रूफ करना है। अच्छा, अभी हमने बताया क्या कि d by D T of A square को हम लोग क्या लिख सकते हैं, d by D T of A dot A लिख सकते हैं। अब देखिए मैंने पढ़ाया था इससे पहले के लेक्चर में प्रॉपर्टीज ऑफ vector differentiation, उस पर प्रॉपर्टी लगाया था, मैंने पढ़ाया था प्रोडक्ट कैसे किया जाता है दो वेक्टर फंक्शनों का, उस पर डेरिवेटिव कैसे अप्लाई किया जाता है। तो आप क्या करेंगे, D A by D T into A करेंगे, मतलब पहले वाले अप्लाई करेंगे दूसरे वाले को छोड़ेंगे, और दूसरे वाले में क्या करेंगे, पहले वाले को छोड़ दो दूसरे वाले का कर दो। तो A dot D A by D T हमको A dot D A by D T के टर्म पे चाहिए, माने ए वाले चीज को हमको इस तरीके से लिखना पड़ेगा। और मैंने बताया है कि डॉट प्रोडक्ट कम्यूटेटिव होता है, A dot B is equal to B dot A. तो चाहे इसको पीछे से लिखिए चाहे इसको आगे वाले तौर पे लिखिए, मतलब ये कही है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं A dot D A by D T, भैया डॉट है, plus A dot D A by D T लिख सकते हैं। और A dot D A by D T, A dot D A by D T, तो क्या हो जाएगा two A dot D A by D T. और ये कहां से हुआ, मैंने बताया कि डॉट प्रोडक्ट कम्यूटेटिव होता है, स्केलर प्रोडक्ट कम्यूटेटिव होता है। और d by D T of A square की वैल्यू अभी क्या निकाले थे आप, two K D K by D T, तो इसकी जगह पे हम वैल्यू रख देते हैं two K D K by D T, तो क्या हो जाएगा two K D K by D T is equal to क्या आया भैया मेरा अभी two A dot D A by D T, और टू से टू रगड़ दीजिए माने कैंसिल कर दीजिए, तो क्या आया A dot D A by D T is equal to K D K by D T. जो हमको प्रूफ करना था वो हमने कर दिया प्रूफ, और ये थ्योरम हो गया प्रूफ। थ्योरम नंबर सेकंड भी हमारा क्या हो गया, प्रूफ हो गया। अब थ्योरम की चर्चा करेंगे हम लोग थ्री की। थ्योरम नंबर थ्री कैसे प्रूफ करेंगे, देखिए थ्योरम थ्री क्या कहता है वो और आसान है। देखिए थ्योरम थ्री क्या है, पहले स्टेटमेंट समझेंगे, उसके बाद इसमें भी नेसेसरी और सफिशिएंट वाला नाटक नहीं है। क्या कर रहा है कि इफ ए है constant magnitude or length, constant magnitude कहिए चाहे लेंथ कहिए, बात एक ही है, फिक्स्ड मैग्नीट्यूड या फिक्स्ड लेंथ भी कहा जाता है उसी को। तो कह रहा है कि A has constant magnitude or length, then A and D A by D T are perpendicular provided by modulus of D A by D T is non zero.
कहने का मतलब ए है कोई कांस्टेंट मैग्नीट्यूड का एक वेक्टर है, तो हमको दिखाना कि ए डा ए और D A by D T जो है जीरो है, परपेंडिकुलर है, और जबकि modulus of D A by D T is non zero. अब देखिए एक चीज मैं बताया हूं कि जब दो वेक्टरों को परपेंडिकुलर दिखाना रहे तो उनका डॉट प्रोडक्ट सीधे जीरो दिखा दो, काम हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे वो आप लोग समझिए। देखिए कुछ चीजें तो क्वेश्चन में दी हुई है तो उनका हेल्प लेंगे और अपने चीजों को प्रूव कर लेंगे। ए का मैग्नीट्यूड हमको दिया है कांस्टेंट, तो गिवन दैट क्या है, modulus of A is equal to K. अब यहां पे के को क्या कहेंगे, कांस्टेंट, क्योंकि यहां पे इसने कहा उसका मैग्नीट्यूड के हम माने और जो कि एक नंबर है वो कांस्टेंट है, फिक्स है। अब हम लोग क्या करते आए हैं कि d by d t of A square को क्या लिखते हैं, d by d t of A dot A लिखते हैं। ठीक है, अब यहां पे आप जानते हैं कि ए स्क्वायर को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए डॉट ए लिखते हैं, तो ये होता है mod of A mod of A cos zero, cos zero की वैल्यू वन, और ये क्या होएगा mod of A mod of A, तो मॉड ऑफ ए की वैल्यू क्या है के, तो के इंटू के माने के स्क्वायर, और जो कि है क्या कांस्टेंट, के कांस्टेंट है तो के स्क्वायर की वैल्यू भी क्या आएगी, कांस्टेंट ही आएगी, तो ये भी कांस्टेंट है। अब देखो अब इस चीज का हम लोग करेंगे यहां पे यूज। अब देखिए d by d t of A square, A square की जगह पे हम लोग क्या निकालें, के स्क्वायर जो कि कांस्टेंट है। तो अगर हम d by d t of K square लिखे तो यह कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब देखिए यहाँ पे अप्लाई क्या करते हैं हम, यहाँ पे छोड़िए नीचे कर लेते हैं स्टेप। यहाँ पे अभी जो ऊपर अप्लाई किए थे प्रोडक्ट रूल लगाए थे डेरिवेटिव का, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे इसको, A dot d A by d t plus d A by d t into A. और मैंने बताया है कि dot product is always commutative, commutative होता है। और यहाँ पे ये कांस्टेंट है, के स्क्वायर को इसने कांस्टेंट मैंने कहा है यहाँ पे, है ना, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा मतलब थ्योरम में ऐसा कहा है उसने। तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो, और यह कम्यूटेटिव है क्योंकि डॉट प्रोडक्ट है, स्केलर प्रोडक्ट कम्यूटेटिव होता है। तो इसको हम लोग लिखते हैं two A dot D A by D T. अभी इसके पहले वाले थ्योरम में भी हमने यही लिखा था। अब टू से यहां पे डिवाइड कर दो, क्या हो जाएगा, zero is equal to A dot D A by D T अच्छा, अब यहां पे देख रहे हो कि स्केलर प्रोडक्ट क्या आ रहा है दो वेक्टर्स का, जीरो। अगर दो वेक्टर्स का स्केलर प्रोडक्ट जीरो आ रहा है तो इसका मतलब मैंने बताया है, आप लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं कि दो वेक्टरों का स्केलर प्रोडक्ट जीरो होने का मतलब कि वो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि here the scalar product of two vector is zero, therefore vector A is perpendicular to dA by dt। मतलब ये आपस में एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, ये चीजें हैं, परपेंडिकुलर हैं ये। अच्छा, और एक चीज ये भी कहा है कि परपेंडिकुलर है तो ये भी दिखाना कि modulus of dA by dt is non zero. अच्छा, अब एक चीज बताइए, ए कोई वेक्टर है, ए एक वेक्टर फंक्शन है टी वेरिएबल का, मान लो ए इस तरीके का है, मान लो एक वेक्टर फंक्शन है t cube i plus t square j और प्लस टी के, तो इसका जब भी मॉडुलस निकालोगे, dA by dt जब भी निकालोगे तो वो भी जब वो भी जब भी आप निकालोगे dA by dt आप जब भी निकालोगे तो वो भी फंक्शन ऑफ टी आएगा, फंक्शन ऑफ टी रहेगा और साथ में वेक्टर भी रहेगा, प्लस वेक्टर भी रहेगा। आप लोग देखोगे ये चीज तो हटेगी नहीं, ये चीज तो हटेगी नहीं, ये चीज तो हटेगी नहीं, हटेगी नहीं, नहीं ना हटेगी। और जब उसका आप मैग्नीट्यूड लोगे dA by dt, माने यहां से dA by dt निकालोगे और जब इसका मैग्नीट्यूड लोगे तो भी कोई फिक्स्ड वैल्यू आएगी, कुछ नंबर आएगा। ऐसा तो है नहीं कि फिक्स वैल्यू आएगी वो जीरो हो जाएगा, जीरो तो होगा नहीं। किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड तब तक जीरो नहीं होता जबकि वो वेक्टर नल वेक्टर ना हो। यहाँ पे तो वेक्टर नल है ही नहीं, यहाँ पे उसकी कुछ वैल्यू दी हुई है। अगर ए नल होता तो dA by dt also zero होता और उसका मैग्नीट्यूड तब निकालते तब वो जीरो आता है। लेकिन इसका मतलब यहाँ पे क्या है कि dA by dt is not a null vector. यहां पे लिख देना है since dA by dt A is a vector, therefore dA by dt is also a vector, not a null vector, so modulus of dA by dt is non zero. यहां पे शामिल तो ये भी हो रहा है, इसका मतलब यह जीरो नहीं है और यह जीरो ना होने के कारण ये है, क्योंकि ये जीरो नहीं है इसके कारण ये जीरो नहीं है, उनके बीच का ओरिएंटेशन 90 डिग्री है, इस कारण से वो जीरो हो रहे हैं। तो लिख देना therefore modulus of dA by dt is not equal to zero.
तो यहां से ये तीन थ्योरम बड़े आसानी से आपने प्रूफ किया और यही एग्जाम में आपके देखने को मिल सकते हैं और आते भी हैं। तो इससे पहले का जो बच्चे अभी तक लेक्चर ना देखे हो पहले उसे देख लें, तत्पश्चात ही इसे समझे, तभी आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आने वाला है। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा वीडियो को, और जो बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किए हो वो पहले सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन का बटन जरूर क्लिक कर दें, जिससे कि जो भी हम लोग अपडेट दें सर्वप्रथम आपके पास पहुंच सके। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने मित्रों के साथ शेयर करिए, जिससे वो भी अधिक से अधिक इस पढ़ाई का आनंद उठा सकें और कंपटीशन का माहौल और बढ़ा सकें। तो नेक्स्ट तीन थ्योरम हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, वो भी तीन आसान ही थ्योरम है, उसको करेंगे। उसके पश्चात हम लोग बात करेंगे ग्रेडियंट की, ग्रेडियंट क्या होता है। तो चलिए तब तक आनंद लेते रहिए, तब तक के लिए धन्यवाद।